नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं एक एचपी के अंदर Capacitor जो यूज़ होता है वो किस रेटिंग का यूज़ होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं कंप्लीट जो है जानकारी देने वाला हूँ। सभी स्टेप जो है स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से Capacitor की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको ये रेटिंग प्लेट जो है इसमें आपको वेरीफाई करवा देता हूँ कि ये आपका Capacitor जो है 15 माइक्रोफैरेड का है और आपकी मोटर जो है वो एक एचपी की है, जिसको आप किलोवाट में यदि कहें तो 0.746 ये आपकी किलो वोट में रहती है और वोट में यदि कहें तो 746 वोट आपकी पावर है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला स्टेप जो है वो तो आपको एक्टिव पावर जो है वो आपको गिवन है, तो इसका मतलब एक्टिव पावर गिवन है तो आपको क्या करना है, टोटल पावर जो है जिसे आप एस बोलते हैं ये आपको फाइंड करना है। और एस की जो वैल्यू है वो आप किस तरह से निकाल सकते हैं, P divided by cos theta. यहाँ कोस थीटा क्या है, आपका पावर फैक्टर है। आगे यदि आप रिएक्टिव पावर की बात करेंगे तो रिएक्टिव पावर में आपका साइन थीटा आता है। अब देखिए साइन नंबर एक आपकी ये इक्वेशन हो जाएगी और नंबर टू आपकी ये इक्वेशन हो जाएगी। अब समीकरण एक जो है उससे आप किसकी एस की वैल्यू निकाल लेंगे और ये एस की वैल्यू आप कहाँ पुट कर देंगे, यहाँ पुट कर देंगे तो आपकी समीकरण कुछ इस तरह से हो जाएगी। और देखिए यहाँ साइन थीटा की वैल्यू जो है वो मैंने ट्रिग्नोमेट्री की त्रिकोणमिति की जो आइडेंटिटी है उससे यूज़ किया है, तो ये कुछ भी नहीं है। इसमें आपको करना क्या है, केवल कोस थीटा आपको पता है तो one minus cos square theta ये पुट करना है और अंडर रूट लेना है, ये आपकी साइन थीटा की वैल्यू हो जाएगी। तो चलिए अब इसको हम देखते हैं किस तरह से इसमें आपको वैल्यू जो है वो मिलने वाली है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको एक्टिव पावर गिवन है 746 वाट और इससे यदि आप एस कैलकुलेट करेंगे तो एस आपकी क्या मिलेगी, 746 डिवाइडेड बाई, अब पावर फैक्टर जो होता है वो 0.8 से 0.9 के बीच रहता है, तो यहाँ हम पावर फैक्टर जो है वो 0.9 लेंगे। तो इससे आपको एस की वैल्यू यहाँ आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको रिएक्टिव पावर जो है वो भी आपको कैलकुलेट करनी है। तो उस केस में आपको 746 डिवाइडेड बाई 0.9 इंटू, अब साइन थीटा यहाँ पर कितना होगा, तो देखिए साइन थीटा की वैल्यू जब आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आपको मिलेगी 0.0 फोर फोर, ठीक है। तो यहाँ से यदि आप Q की वैल्यू निकालेंगे तो ये आपको मिलेगी three sixty four point seven volt ampere reactive. तो ये आपने क्या है, रिएक्टिव पावर कैलकुलेट कर ली, ठीक है। अब इसी रिएक्टिव पावर की हेल्प से आपको C की वैल्यू मिलने वाली है। कैसे, तो देखिए Q जो होता है वो होता है वी स्क्वायर ओमेगा C, और ओमेगा क्या होता है आपका टू पाई एफ इंटू सी। तो ये Q जो है, अब यहाँ देखिए आपको C की वैल्यू निकालनी है, तो C आपका क्या हो जाएगा, C आपका हो जाएगा Q divided by V square into two pi F. और इन सब की वैल्यू, क्योंकि फ्रिक्वेंसी आपकी 50 हर्ट्ज है, तो इन सब की वैल्यू three sixty four point seven divided by V आपका two forty into two forty, इसका मतलब टू टाइम्स है। और ये जो है आपको वैल्यू मिलेगी, ये मिलेगी तीन सौ चौदह, थ्री वन फोर। तो यहाँ से यदि आप C की वैल्यू देखेंगे तो C आपको मिलेगी twenty point one into ten की पावर माइनस सिक्स। तो ये माइनस सिक्स किसको बताता है, ये आपका माइक्रो में बताता है। और इसकी यूनिट क्या रहेगी, इसकी यूनिट रहेगी आपकी फेरेड। तो इसका मतलब आपकी C जो है वो वैल्यू मिली है twenty point one micro farad. ये Capacitor आपको यूज़ करना है, बट इतनी वैल्यू को आपको यूज़ नहीं करना है। यदि ये तो आपकी टोटल रिएक्टिव पावर जो है वो सप्लाई कर रहा है, लेकिन अपने को इतनी नहीं करनी, अपने को क्या है इसकी ट्वेंटी परसेंट जो है कम करनी है। अब ट्वेंटी परसेंट देखेंगे, जैसे बीस का आप टेन परसेंट देखेंगे तो टू रहेगा, ट्वेंटी परसेंट देखेंगे तो फोर रहेगा। तो ट्वेंटी परसेंट यदि आप कम करेंगे तो इसकी वैल्यू आपको क्या मिलेगी, इसकी वैल्यू मिलेगी सोलह। अब आपको सोलह माइक्रोफैरेड का Capacitor तो मिलेगा नहीं, आपको मिलेगा पंद्रह माइक्रोफैरेड का Capacitor, तो वो आप इसमें यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो आपको इस वीडियो के द्वारा आई होप कंप्लीट जो है स्टेप समझ में आए हैं। और आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।